आज जिस डिजाइन प्रिंसिपल के हम बात कर रहे हैं that's about proximity असलाम अलेकुम तो हाई गाईस वेलकम बैक तो अनधर वीडियो और जिस तरह हमने डिसकेस किया था about design principles और आज जिस डिजाइन प्रिंसिपल के हम बात कर रहे हैं that's about proximity proximity और proximity का शायद आप लोगों यह नाम सुना हो लेकिन at the same time हमें इसको थोड़ा सा जो है डिग डाउन explain करना पड़ेगा के proximity है क्या चीज नॉर्मली जब भी हम design बनाते हैं तो अगर आपको मैं simple words बताओं तो proximity वह element है हमारे पास जिसमें आपको ना अगर simply मैं बताओं कि यह आप अगर किसी भी elements को आप एक दुसरे से कितना distance पर रखते हैं आप एक दुसरे से कितना उसको close रखते हैं simple इसका जो मतलब है या मकसद है वह यह होता है कि आप आपके design के अंदर जो design elements को जो है ना हम design के अंदर दो main purposes के लिए यूज करते हैं जो सबसे पहला purpose है वो यह है कि जितने भी हमारे पास elements होते हैं design के अंदर उनका connection ठीक है एक textual element है visual है इन दोने के बीच में क्या connection है इस connection को शो करने के लिए हम proximity को use करते हैं ठीक है important के sense में important इसलिए है कि जब आप अपने design में जिन elements को use कर रहे हो अगर वो एक दूसरे से relate ही नहीं कर पा रहे है तो आपका design का मकसद ही खतम हो जाता है तो इस purpose के लिए proximity को हम use करते हैं और proximity हमारे लिए important role अदा करता है in order to make our design more understanding या आप कैसे करते हैं understandable या readable ठीक है to create connections to repel connections ठीक है अब मैं आपको छोड़ी सी मिसाल देता हूँ के let's suppose आप एक contact number यूज कर रहे हैं ठीक है design के अंदर आप एक poster बना रहे हैं उसके अंदर आपने contact details रिखी हैं और साथ में आपने जो है ना एक और icon डाला हुआ है जो कि कुछ और represent कर रहा है अगर आप उन दोनों को एक साथ रखेंगे तो that doesn't make any sense इसमें इसको ना सिरिफ to make a connection also to repel a connection भी हम use कर सकते हैं apart from that moving closer putting apart ठीक है अब इसका क्या मतलब है कि वही elements आपको जिनको आपने करीब करीब रखना है या उनको अच्छा इसमें और चीज है तो हमसे अक्सर लोग पूछते हैं कि मदब कोई भी change नहीं होगा एक बंदा के वैसी बोल देगा या लोगों को थोड़ा सा बढ़ा कर दो ठीक है related elements should be grouped together ठीक है अब इस बात का क्या मतलब है यही बात मैं आपको कह रहा हूँ कि जितने भी आपके पास आपके design के अंदर जो related elements हैं उनको हमेशे अपने साथ में रखना है ठीक है और जो unrelated चीज़ें उनको आपने differentiate करने के लिए थोड़ा सा distance apart रखना है या use हमज लें तो जिस तरह हमने हिरार्की में बात की थी ठीक है आप हिरार्की को अगर आप उठा लें तो हमने यह बात की थी कि जितने भी हमारे पास elements हैं आप चाहते हैं कियार आपका design आपका design जो एना किस तरीके से readable हो किस तरह आपकी audience perceive करें तो आपने एक खास organize एक खास structure में आपने उसको रखना था इसी तरह proximity में भी यही चीज़ है कि आपने जो आपकी unrelated चीज़े हैं आपने उनको कभी भी साथ में ने रखना ठीक है और जो आपकी related चीज़े हैं उनको आपने पास में रखना है so that's where proximity comes into play और हमने एक paragraph दिया हुए which is explaining that image ठीक है अगर इसके साथ मैं contact number दाल दू ठीक है will it make sense no it's not gonna make sense so that's why proximity design principle is important to understand कि हम उसको effectively अपने design के अंदर यूज करें अपार्ट फॉर्म डैट दूसरे एक्जामपल में अगर आप देखें इसी तरह same चीज है उसको different तरीकों से organize करके आपको दिखाए गया फिर से third example फिर इस तरह four example ठीक है still it's not looking bad it's understandable it's making sense तो आप अपने design में you can play around a lot और अपने अपने design के जो जितने भी आपके elements हैं उनको मुक्तलिफ positions पर रखके closer to apart या जिस तर भी आपको वो कहते हैं कि it's all about experiment so whatever suits you the best whatever it's gonna it's gonna convey the message best वही चीज़ आपके लिए important है और वही आपने design के अंदर use करनी है that's all about somehow about proximity और इसमें तना कुछ है नहीं बस यही चीज़ आपने याद रखनी है कि को जो आपके related elements से उनको आपने साथ में रखना है ठीक है आप ऐसा भी नहीं है कि आप जो है ना कोई secondary information है आपके design कि आप उसको बहुत बढ़ा करके लेख लो ठीक है उससे क्या होगा कि जब भी कोई आपका design at first glance देखेगा उसको जो चीज इंपॉर्टन चीज़ है वो नज़र नहीं आएगी सो important क्या क्या चीज़ें हो सक इसके बाद आता है कि जिवो जब उस बंदा उस पर इंट्रेस्ट लेने शुरू कर लेका फिर आपके बाद जो secondary information है आपकी contact details है आपकी और भी बहुत सारी चीज़ें जो जिनी भी आपने design के अंदर राली है वो चीज़ें वो पड़ेंगे सो देट्स हाल देट्स हाल सम्हाव बाउट दी प्रॉक्जिमिटी इसके बाद जो हमारे पास next element है वह बैलेंस ठीक है अब बैलेंस इन लेमें वर्ड हम बड़ा ज्यादा यूज करने के चीज़ें बैलेंस होनी चाहिए ठीक है इसी तरह डिजाइन में भी बैलेंस होता है है ठीक है तो इन टोटल वीहव थ्री टाइपस बैलןस वेडंस इन डेजाइन एक हमारे पास समीचे मैंट्रीश होता है नहीं हमारे पास रेडियों बैलेंस होता है ठीक है अब है जिसमें आपके पास यह तीनों बैलेंस आप यूज कर सकते हो एस फार आपकी आपको आपकी नेगेडाइस पे विज्वली आपको कैसा लग रहे है चीज आपके अपकी संसिस के ऊपर उसका कितना असर है ठीक है यह बड़ा इसका में फेक्टर होता है कि जब आपका डिजाइन बैलेंस होता है तो वह कैची हो जाता है और अल्टिमेटली ग्रैप्स अटेंशन आप जिसके लिए आप डिजाइन बना रहे हैं ठीक है है जिस तरह हमने स्टार्ट बात की थी के डिजाइन का जो आपका आपका जो पूरा एक सिनारियो वह रिवाल्व करता है आपके विज्वल और इमोशनल सेंसिस के ऊपर ठीक है आप एज हुमन भी हमारे जो वह कहते हैं कि हमारा सारे सारे जो मशीन वह चलती है एमोशन के ऊपर ठीक है तो बैलेंस का इसमें बहुत बड़ा रोल है कि वह आपको इन चीजों में बहुत ज्यादा है परेगा तो अगर सेमेट्रिकल बैलेंस की आप देखें अप इस काल्ड फॉर्मल बैलें से इस वेल अप देखें हमारे पास पिवेट बना हुए है उसके उपर जो है न वो दो बाक्स पड़ें तो इस सिमेट्रिकल हो अगर एक ताइफ और पांच केजी का बॉक्स पड़ा दूसी तरह भी पांज तो यह सेमेट्रिकल है ठीक है ऐसे मैं जै कि आप उपर नीचे थोड़ा बड़ा छोटा कर सकते हो ठीक है कुछ चीजें बहुत छोटी होंगी कुछ चीजें बहुत बढ़ी होंगी as far as it's looking good और आपका message convey हो रहा है that's that lies in the asymmetrical balance area इसी तरह फिर हम आप रेडियल है ठीक है प्रॉपर एक symmetry के अंदर एक proper majority जो हमारे जितने designs बनते हैं जितने मैंने देखे हैं तो people prefer symmetrical क्योंकि as in person हम simple चीजों को ज्यादा अच्छी तरीके से perceive कर सकते हैं बनिस्बत यह कि हमारे पास थोड़ी सी complexities हो ठीक है it also depends on the market you are targeting the audience you are referring ठीक है अगर ज्यादा corporate world में ज्याएं ज्यादा बहुत बड़ी जो है organizations को आप अगर target करते हैं तो of course they have big they have big mind sitting there और इस तरह उनका जो scenario होता है वो थोड़ा सा different रहता है लेकिन आप अगर थोड़ी सी चीजों को complex करने भी कोशिश करें तो people will understand but sometime as a designer हम हमारे ऐसी audience से भी वास्ता पड़ता है कि जिनको बहुत सारी चीजों का पता नहीं होता तो इस वजह से हम prefer यह करते हैं कि हम symmetrical balance इस पर ही को ही follow करें ताके जो जो less exposed audience है हमारी और जो के highly exposed audience है दोनों इस चीज़ को properly and equally understand कर सके next up we have asymmetrical को अगर आप देखें देखें टेक्स हमारे पास different composition में एक एक raw format में पड़ा हुआ है ठीक है तो still it's looking good इसी तरह फिर आप देखें ठीक है सेम content है उसको रेडियल वे के अंदर थोड़ा सा complex हो जाता है थोड़ा सा complex तो नहीं कहूंगा it it's towards the a bit of advanced level ठीक है कि आप उस पर जा के कोई creative artwork बनाते हैं तो वो किस तरह लेगेगा सो इस अब बैलन्स और जब हम practical demonstration करेंगे तो मेरे पास कुछ ऐसे designs पड़े हैं जिनमें हम इच और एवरी element को इच और प्रिंसिपल को I will try to explain it to you guys कि किस तरीके से वो चीज यहां पर इप्लाई हो रही है किस तरीके से वो चीज को हम प्रैक्टिकली डिमॉंस्ट्रेट कर सकते हैं इन प्रैक्टिकल डिजाइन तो हम इंशाल्ला फर्दर हम चीजों को भी देखेंगे किस तरीके से हम कर सकते हैं that's all about the balance I think we have finished each and every principle that we had or I hope आप लोगो को इस चीज की इस चीज से काफी ज्यादा help होगी इंशाल्ला और आगे जो हम practical demonstration करेंगे उसमें भी मजीद चीजें भी आप लोगो को clear होंगी until now we have discussed the theory the elements और जब इंशाल्ला हम practical classes करेंगे तो इसमें भी हम इन चीजों को मजीद deeply और thoroughly explain करेंगे so if you guys have any questions please let me know in the comments or I will be happy to assist you और आज के लिए इतना ही काफी है so मिलते हैं आप से नेक्स class में इंशाल्ला अल्ला आफिस